अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं ये जी बनाने लगी हूँ popcorn. सबसे पहले मैंने ऑयल डाला है, तो ये फिर मैंने ऑयल जो है ना वो दो तीन चम्मच आपने डाल लेने और उसके बाद जी मैंने ये नमक ऐड कर दिया तकरीबन, क्योंकि मैंने ज़्यादा popcorn बनाने थे तो मैंने जो है ना वो आधा, तकरीबन आधा चम्मच जो है ना वो नमक का डाल दिया। तो ये जी मैंने इसको मिक्स कर दिया। तो इसको मिक्स करने के बाद फिर आपने जो है ना इसमें popcorn डाल देने हैं, ये यानी कि इसमें मकई डाल देनी है। तो ये जी मैंने मकई डाल दी इसमें। तो इसको हिलाना है, हिला के तो इसको आपने ढक्कन दे के थोड़ी देर रख देना है। अब ये ये देखें मैं popcorn डाल रही हूँ इसमें, जो थोड़े बहुत बच गए थे वो भी मैंने झाड़ पूंछ के इसमें डाल दिए। तो इसको थोड़ा सा हिला के, तो ये जी आप लोग घर में बहुत इजी तरीके से जो है popcorn तैयार कर सकते हैं, स्पाइसी कर सकते हैं, मसाले वाले जो है जैसे आप सॉल्ट वाले कर सकते हैं। ये इसके ऊपर ढक्कन दे के रख दिया। तो इसको जो है ना फिर थोड़ी देर बाद आपने थोड़ा ऐसे सॉस पैन को हिलाते रहना है ताकि ये नीचे ना लग जाए। ये जब हम नहीं हिलाते तो ये नीचे लग जाते हैं popcorn, तो ये जलने की स्मेल आ जाती है। तो फिर ये जी मेरे popcorn बन के रेडी हो चुके हैं जो कि बहुत मज़ेदार हैं। तो मैंने सब साल्ट वाले बनाए थे क्योंकि बच्चों ने भी खाने थे। तो ये जी homemade popcorn रेडी हैं। Okay, bye bye, tata.